सर्वहिंसा निवृत्ताये सर्वसहाश्चये सर्वस्या श्रयभूताश्च ते नरा स्वर्गगामिन। ऊपर जो मैंने श्लोक बोला है उसका अर्थ बड़ा अजीब लेकिन सरल सा है। अजीब इसलिए कि आजकल हम पग पग पर हिंसा करते जा रहे हैं और चाहते हैं कि मुझे स्वर्ग की प्राप्ति भी हो जाए। मैंने कहा है ऊपर कि जो व्यक्ति अगर किसी भी प्रकार के हिंसा में उसकी संलिप्तता न हो, किसी भी प्रकार के हिंसा में जिसकी संलिप्तता न हो, और जो प्रायः प्रत्येक प्रकार के कर्म विकर्मों का, प्रत्येक प्रकार के सकर्म और विकर्मों का अनायास रूप से सहन करता रहे, मतलब उसके साथ जो जो चीजें प्रायः दूसरों के द्वारा गलत या सही अगर करी जा रही हैं वो सहता रहे, वही स्वर्ग जाने का भागी होता है, वही स्वर्ग जाता है। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने। आज चर्चा भाग्योदय वर्ष विचार पे है, जिसमें हम ये समझेंगे कि किसी भी जातक के जीवन में bhagyoday kab hoga. वस्तुतः देखें तो भाग्य का जीवन में क्या संबंध है और भाग्य का निर्धारण क्या होता है। आपके पिछले जन्मों का किया गया कर्म, जो कि प्रारब्ध कहा जाता है, वो इस जन्म में आकर के आपके कर्म से जुड़ता है और फिर वो भाग्य का निर्माण करता है। मतलब किसी भी व्यक्ति के जीवन में भाग्यवादी होना उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कर्मवादी और कर्म विशेष पर फोकस करना है। आप अगर कर्म करते हैं तो निश्चित रूप से आपके दिमाग में कभी ना कभी भाग्य के बारे में विचार आएगा। कब? जब आप असफल होंगे तब। जब आप असफल होंगे तब सीधे दिमाग में यही आता है, मैंने कर्म किया था, भाग्य में कुछ और ही लिखा था। ये भाग्य क्या है? मतलब पिछले जन्मों का कर्मों का जो उदय है, पिछले जन्मों का जो आपने कर्म किए हैं जो पिछले जन्मों में, वो कब आकर के आपके इस जन्म के भाग्य से जुड़ रहा है, कब आकर के वो आपके इस जन्म के वर्तमान से जुड़ रहा है। जितना प्रारब्ध आपने पिछले जन्मों में इकट्ठा किया है, अगर वो उसे आपने नहीं भोगा है तो इस जन्म में आपको इसमें जुड़ करके मिलता है। ये सनातनीय परंपरा और पुराणों की परंपरा है, जिसे ज्योतिष विज्ञान मानता चला आता है और मानता ही रहेगा। आज मैं आपको जन्म कुंडली के नवम भाव, जहां से भाग्य का विचार किया जाता है, प्रिय दर्शकों बता दूं सबसे पहले कि जन्म कुंडली का पहला भाव यह होता है, जहां मैंने एक नंबर लिखा है, इसे जन्म कुंडली का पहला भाव कहा जाता है, जिसे प्रायः लग्न कहा जाता है, और यहीं से जन्म कुंडली के गिनने का आरंभ होता है। अगर ये एक नंबर है तो सीधे वामावर्त बढ़ते जाइए, तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, यानी कि यहां ये नौवां भाव जिसे जातक के भाग्य का भाव कहा जाता है, धर्म का भाव कहा जाता है। इसीलिए तो अगर आपने पिछले जन्मों में धर्म किए कार्य किए हैं, पिछले जन्म में अगर आपने धर्म कार्य किए हैं तो निश्चित रूप से वो इस जन्म के कर्म का भी भाग्य हो, भाव होगा और धर्म का भी भाव होगा। वो धर्म का भी भाव होता है और आपके भाग्य का भी भाव होता है। तो अगर यहां पे जो राशि बन रही है, मूलतः अगर यहां पे जो अंक लिखा है उस राशि के अधिपति का एक विशेष भाग्योदय वर्ष होता है और वो राशि के अधिपति का जो भाग्योदय वर्ष है उसी के आसपास, उसी के दो से एक साल पहले या बाद में जातक का भाग्योदय होता है। सबसे पहले मान के चलिए अगर यहां पे सूर्य से अगर मैं आरंभ करूं तो मान के चलिए यहां पे अगर चाहे मान के चलिए एक नंबर से शुरू करते हैं तो एक नंबर की जो राशि होती है वो मेष राशि होती है। मेष के स्वामी होते हैं मंगल और इनकी दूसरी जो राशि बनती है वो वृश्चिक राशि बनती है, यानी कि आठवें नंबर की राशि, यानी कि पहले नंबर और आठवें नंबर। अगर जन्म कुंडली के नौवें भाव में यहां पे एक और आठ लिखा हो, जन्म कुंडली के इस नौवें भाव में एक या आठ लिखा हो तो इसका मतलब है कि आपका भाग्योदय 28वें वर्ष में होगा। जन्म काल से 28वें वर्ष में आपके जन्म कुंडली के मतलब या आपके जीवन का भाग्योदय आपके जन्म समय से 28वें वर्ष में होगा। अब बात करते हैं वृष राशि की। तो वृष राशि के स्वामी होते हैं शुक्र और उनकी दूसरी राशि तुला राशि होती है। तो अगर आपके जन्म कुंडली में यहां पे दो या सात नंबर लिखा है, अगर आपके जन्म कुंडली में नवम भाव में दो या सात लिखा है तो यहां देखिए बावनवें वर्ष या फिर अट्ठाईसवें वर्ष। अब क्या है कि मान लीजिए अगर आपके जन्म कुंडली में यहां पे दो नंबर या सात नंबर लिखा है जिसके राशि के अधिपति होते हैं शुक्र, तो क्या आपका भाग्योदय बावनवें वर्ष में होगा? तो फिर उस भाग्य का फल क्या है? तो यहां पे समझने वाली बात यह है प्रिय दर्शकों कि अगर आपके जन्म कुंडली में यहां पे ऐसी स्थितियां बन रही हैं तो दो बातें होती हैं, दो नहीं तीन बातें होती हैं। सबसे पहले तो आपके जन्म कुंडली का उत्तरार्ध यानी कि आपके जीवन का जो उत्तरार्ध होगा वो सुखपूर्वक आप जिएंगे, सुखपूर्वक या सुखद होगा। उसके बाद दूसरी स्थिति की राशि के आधार पर अगर देखें तो 28वें वर्ष में भी क्रमशः यहां पे दो राशियां बन रही हैं, तो एक राशि का जो भाग्योदय वर्ष है वो बावनवें वर्ष में है और दूसरे राशि का जो भाग्योदय वर्ष है वो 28वें वर्ष है।
विशेषतः शुक्र की राशि के स्वामी हो जाने के कारण, चूंकि इनका भाग्योदय वर्ष बावनवें वर्ष में हो रहा है, इसका मतलब है कि अगर ये दो राशियां यहां बन रही हैं और आपके जन्म कुंडली में भाग्योदय वर्ष बावनवें वर्ष में है, तो इसका मतलब यही है कि आपके जीवन का उत्तरार्ध बेहद सुखद रहने वाला है, बेहद अच्छा रहने वाला है। ऐसे अगर यहां पे सात नंबर लिखा हो जो कि तुला राशि है, तो ऐसे अगर सात नंबर लिखा होगा तो अट्ठाईसवें साल में आपका भाग्योदय सुनिश्चित है। उसके बाद अगर बात करें तीन नंबर की, तो तीन नंबर के जो राशि के अधिपति होते हैं वो होते हैं बुध, और उनकी दूसरी जो राशि होती है वो छह नंबर होती है, यानी कि कन्या राशि। मिथुन और कन्या, इन दो दो राशियों के अधिपति बुध होते हैं। बुध चपल, चंचल, चालाक और युवा ग्रह है, काफी संवेदनशील ग्रह होता है। और इनकी स्थिति देखिए तो तीसरे और छठे यानी कि इन दो राशियों का जब निर्माण या इनमें से किसी एक राशि का जब निर्माण जन्म कुंडली के नौवें भाव में हो रहा हो तो आपका भाग्योदय बाईसवें वर्ष में हो जाएगा। ये आरंभ में ही भाग्योदय करा देते हैं। कई कई ग्रंथों में बुध अगर जन्म कुंडली के भाग्य भाव के स्वामी बन रहे हों तो सोलहवें साल में भी भाग्योदय कराते उन्हें देखा गया है, या सोलहवें साल में भी उनके भाग्योदय का वर्ष लिखा रहता है। उसके बाद प्रिय दर्शकों बात कर लेते हैं, तीन के बाद बात करी चार नंबर की, यानी कि चंद्रमा। अगर आपके जन्म कुंडली के नवम भाव में यहां चार नंबर लिखा हो, यानी कि कर्क राशि बन रही हो, तो कर्क राशि का आधिपत्य भगवान चंद्रमा के पास है, चंद्रमा के ग्रह के पास है। तो देखिए यहां पे मैंने लिखा है कि अगर आपके जन्म कुंडली में भाग्य भाव में चार नंबर लिखा है तो इसका मतलब है कि आपका जो भाग्योदय होगा वो आपके जन्म के वर्ष से उसमें 22 वर्ष से लेकर के 24 वर्ष के बीच का भाग्योदय होगा, क्योंकि कई ग्रंथों में 22वें वर्ष भी लिखा है, तेईसवें वर्ष भी लिखा है और चौबीसवें वर्ष भी लिखा है। अपने जन्म के वर्ष से इसमें 24 साल तक अधिकतम जोड़ लीजिए और इसी दौरान भाग्योदय होगा। यह भाग्योदय क्या होता है मैं कार्यक्रम के अंत में बताऊंगा। उसके बाद बात करते हैं प्रिय दर्शकों कि अगर मान लीजिए आपके जन्म कुंडली के इस नौवें भाव में पांच नंबर लिखा हो, यानी कि आपके भाग्य भाव के स्वामी सूर्य बन रहे हों, तब भाग्योदय चौबीसवें वर्ष में ही होगा। यानी कि उसमें आपके जो जन्म का वर्ष है उसमें 24 वर्ष और जोड़ लीजिए, उस समय में आपका भाग्योदय अत्यंत प्रभावित करेगा आपको, या फिर ऐसी स्थिति बनती है कि आपके जीवन में भाग्योदय का जो वर्ष होगा ये 24वें साल होगा। अब बात कर लेते हैं प्रिय दर्शकों, तो आ, हमने बात करी पांच तक, छह सात हो गया राशि के आधार पर करें तो वृश्चिक राशि भी हो गई आठ नंबर की राशि। अब उसके बाद धनु राशि और मीन राशि। अगर आपके जन्म कुंडली में नौ और 12 नंबर यहां लिखा हो, चूंकि भाग्य भाव के स्वामी अगर आपकी जन्म कुंडली में जब गुरु स्वयं बन रहे हों, जो कि भाग्य के कारक होते हैं, भाग्य को वृद्धि देने वाले होते हैं, भाग्य में सहायता सिद्ध करने वाले होते हैं, और अगर आपकी जन्म कुंडली में इन दोनों राशियों में से किसी एक राशियों का निर्माण हो रहा हो या फिर अगर इन दोनों अंकों में से कोई एक अंक लिखा हो तो निश्चित रूप से आपका भाग्योदय सोलहवें साल में हो जाएगा। गुरु सर्वाधिक शुभग्रह होते हैं और इस वजह से वो जातक के भाग्योदय में अत्यंत तीव्रता ला देते हैं, अत्यंत तीव्रता से जातक का भाग्योदय करा देते हैं। अब प्रिय दर्शकों बात कर लेते हैं, गुरु की बात हो गई, नौ के बाद अब बात कर लेते हैं दस नंबर की राशि होती है शनि की राशि, दस और एकादश। अगर आपके जन्म कुंडली में नवम भाव में यहां दस और ग्यारह नंबर लिखा हो, अगर आपके जन्म कुंडली के नवम भाव में मकर और कुंभ राशियां बन रही हो या इन दोनों में से कोई एक राशि बन रही हो, दोनों राशियां तो एक साथ बनेंगी नहीं, तो एक अगर कोई भी राशि बन रही हो तो यहां देखिए मैंने लिखा है छत्तीसवें वर्ष, आपके जन्म के वर्ष से उसमें छत्तीसवें साल में भाग्योदय हो जाएगा। आपके जन्म से छत्तीसवें साल में आपका भाग्योदय हो जाएगा। क्रमशः मैंने बताया कि अगर पांच नंबर लिखा हो तो चौबीसवें साल, अगर चार नंबर लिखा हो तो भी चौबीसवें साल या बाईसवें, तेईसवें, चौबीसवें साल, अगर एक या आठ नंबर लिखा हो तो अट्ठाईसवें वर्ष, अगर तीन या छह लिखा हो तो चौबीसवें वर्ष, बाईसवें वर्ष, अगर नौ या बारह लिखा हो तो सोलहवें वर्ष, अगर दो और सात लिखा हो तो क्रमशः बावन और अट्ठाईसवें वर्ष, और अगर दस और ग्यारह लिखा हो तो छत्तीसवें वर्ष। अब बात करते हैं जो सर्वाधिक विचारणीय है। क्या मैंने यहां पे यह लिखा है प्रिय दर्शकों कि भाग्योदय का वर्ष यह है, तो भाग्योदय कैसे पहचानेंगे कि हमारा भाग्योदय हो गया है? क्योंकि कई बार, अभी मैं किसी की कुंडली कल देख रहा था, उन्होंने मुझसे कहा कि मेरा भाग्योदय कब हुआ है गुरुजी मुझे बता दीजिए। मैंने कहा कि आपका भाग्योदय तो काफी, उनकी जन्म कुंडली में सूर्य बन रहे थे भाग्य भाव के स्वामी, और उनका जन्म से मैंने बताया कि चौबीसवें वर्ष में आपका भाग्योदय हो गया है, लेकिन उन्हें तो भरोसा ही नहीं हो रहा था। स्थान परिवर्तन, आपके उस आयु से आपकी समस्या का कम हो जाना, आपके उस आयु से कोई जीवन में बड़ा बदलाव दिखता है, आपके स्वास्थ्य का आपके साथ खड़ा हो जाना, जीवन में चल रही छोटी-छोटी परेशानियों का अंत या कोई बड़ा और विस्तृत बदलाव आपके कैरियर को लेकर के, आपके पिता से आपका सहयोग मिल जाए, आपके भाई से आपका सहयोग मिल जाए, आपके रिजल्ट वगैरह में आपकी वृद्धि हो जाए, आप अच्छे शिक्षा के मालिक हो जाएं, एजुकेशन में आपका बहुत ज्यादा ग्रोथ हो जाए, या फिर किसी ऐसे निर्णय आपके द्वारा लिए जाते हैं जो क्रमशः आपको आपके जीवन में उन्नति के कारक हो जाते हैं। ये भाग्योदय हो जाता है। भाग्य का मतलब है कि मैंने जैसे बताया कि पिछले जन्मों का प्रारब्ध आकर के आपके इस वर्ष में, इस वर्ष में वो आकर के जुड़ जाएगा, क्योंकि भाग्य भाव के स्वामी उसको आकर्षित करते हैं पिछले जन्मों के प्रारब्ध को, जो क्रमशः भाग्य कहा जाता है। एक छोटे से कार्यक्रम में प्रिय दर्शकों मैंने आपको बताया कि जन्म कुंडली के नौवें भाव में जो राशियां बन रही हैं उसके आधार पर अपने भाग्य के उदय का वर्ष निकालना या फिर कैसे पता चलेगा कि हमारा भाग्योदय कब होने वाला है। कुछ इसी तरह से आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, कल किसी और विषय के साथ उपस्थित होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।